Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks के गुरफिश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पे जो सबसे पहला अपडेट है वो आता है जियोनी के एक अपकमिंग फोन के लिए जो लीक हुआ है, जिसका नाम है Gionee S10। और यहां पे दोस्तों लीक्स ये कहते हैं कि इस फोन में होंगे चार कैमरास, दो आगे दो पीछे, आगे से सेल्फी पीछे से सेल्फी। S10 का मतलब सेल्फी नंबर 10। india में आया तो और अच्छे से बना देंगे हमारे हिंदुस्तान को सेल्फिस्तान। चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है सैमसंग पे को लेके। और अभी जो रिपोर्ट्स दोस्तों वो ये कहती हैं कि जो एम स्वाइप टर्मिनल्स आपको मिलते हैं india में, जो बिल्कुल दोस्तों छोटे वाले वो होते हैं कार्ड स्वाइप मशीन्स, वहां पे भी अब सैमसंग पे बिल्कुल अच्छे से काम करने वाला है। तो इसका मतलब ये है कि अब आप पूरे india में लगभग सभी कार्ड मशीन्स वर्चुअली, जहां पे मतलब आप कार्ड स्वाइप करेंगे वहां पे आप सभी जगह अपने मोबाइल फोन से डायरेक्टली पे कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। दूसरा अगला अपडेट हमें निकल के आता है वो है ऊबर की तरफ से। और ऊबर बेसिकली अपनी एक एआई लैब को सेटअप कर रहा है टोरंटो में, जहां पे दोस्तों वो ये रिसर्च करेंगे कि जो सेल्फ ड्राइविंग कार्स है उनको और कैसे अच्छे से इंप्रूव किया जाए, कैसे उसमें जो कॉलिजन अवॉइडेंस सिस्टम होंगे या फिर और जो सेफ्टी वगैरह है वो कैसे उन कार्स की बढ़ाई जाए कि आगे चल के जब एकदम मास स्केल पे ये काम होने वाला है कि सभी तरफ आपको ऐसी ही कार्स देखने को मिलेंगी, तो उस केस में ऊबर कैसे ये पक्का करे कि जो उनकी कार्स हैं वो काफी बेहतर हों। अब india में सेल्फ ड्राइविंग ऊबर कार्स आप इमेजिन करके देखो एक बार कितना अच्छा लगेगा अगर ये चीज़ इंप्लीमेंट हो जाए तो, मतलब बस ना कार आएगी और आप बैठो और बस निकल लो। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है Instagram के लिए। आपके लिए गुड न्यूज़ होगी अगर आप Instagram को यूज़ करते हैं, किसी वजह से ऐप आपके पास में नहीं है तो अब दोस्तों यहाँ पे जो Instagram की मोबाइल Website है उसके थ्रू भी आप फोटोज़ को अपलोड कर पाएंगे, सेल्फीज को भी अपलोड कर पाएंगे इसी मोबाइल Website के जरिए। लेकिन यहाँ पे ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलेंगे, आप सिर्फ क्रॉप कर सकते हैं, उसके अलावा आपको फिल्टर्स वगैरह लगाने के ऑप्शन कोई भी नहीं मिलने वाला है। तो ये आता है एक अपडेट Instagram की तरफ से। दूसरा अगला अपडेट हमें निकल के आता है वो है एक बहुत ही शानदार फोन के लिए जो है एचटीसी का you play. इसको लॉन्च किया था एचटीसी ने india में कुछ ही टाइम पहले और जो प्राइस थी वो थी 39,990। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलता था एक बहुत ही कमाल का प्रोसेसर जो कि है मीडियाटेक की तरफ से आने वाला हीलियो P10। और अभी बस कुछ ही टाइम हुआ है और जो फोन की प्राइस है वो घट गई है दस हजार रुपए और अब ये मिल रहा है उनतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए का। यार पता नहीं क्यों ब्रांड्स ऐसा करते हैं, मतलब लॉन्च करेंगे उनको मालूम है कोई खरीदेगा नहीं इस फोन को। तीस हजार भी इसके लिए बहुत बहुत महंगा है, ये बीस हजार से ऊपर का फोन नहीं है। एचटीसी का नाम जोड़ रहा हूं साथ में इसलिए बोल रहा हूं बीस हजार, वरना तो बीस हजार भी नहीं लगता इस फोन का। मतलब क्यों ऐसे ब्रांड्स करते हैं यार कि पहले लॉन्च करेंगे पता नहीं बहुत ज्यादा प्राइस पे, फिर प्राइस कम कर देंगे, तो मतलब क्या इसका सेंस बनता है? ऐसे में तो जो online वाले फोन है एकदम परफेक्ट है ना, मतलब हमको मालूम है कि एक बार फोन लॉन्च हुआ दस हजार का तो अगले साल तक वो दस हजार का ही रहेगा, बीच में कभी कोई सेल वेल आई तो अलग बात है। अभी वन प्लस थ्री लॉन्च हुआ मान लो अट्ठाईस हजार का, तो वो अट्ठाईस का ही है ना, वन प्लस थ्री टी तीस का मतलब तीस का ही है ना, वो तो कम नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे ये लगे पड़े ऐसा करने में। आप मुझे बताओ कि इसके बारे में आप क्या सोचते हो नीचे कॉमेंट्स में। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है क्वालकॉम की तरफ से, और यहाँ पे दो नए प्रोसेसर सामने आ गए हैं जो कि हैं Snapdragon 660 और Snapdragon 630। मैं इनको लेके पहले ही एक वीडियो बना चुका हूं डिटेल, तो आप वहां पे जाके और अच्छे से चेक कर सकते हैं। ये बेसिकली दोनों ही दोस्तों ऑक्टा कोर प्रोसेसर्स हैं जहां पे काम में लिया गया है 14 नैनोमीटर की technology का, जिससे मिड रेंज फोन से मैं कहूंगा 660 के केस में थोड़े से प्रीमियम मिड रेंज फोन जो हैं वो आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देंगे, काफी अच्छी वैल्यू देंगे, क्योंकि यहाँ पे एडिशनल दोस्तों क्विक चार्ज 4 और ब्लूटूथ 5 का Support भी मिलता है। तो उम्मीद है कि ये प्रोसेसर वाले जो फोन्स हैं वो बहुत ही जल्दी मार्केट में आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है एच एम डी ग्लोबल की तरफ से, और बेसिकली दोस्तों उनके जो चीफ प्रोडक्शन ऑफिसर हैं वो ये बोलते हैं कि जो india है वो बेसिकली एक ऐसा मार्केट होगा नोकिया के इन फोन्स के लिए जो ये बताएगा कि ये जो फोन है ये मार्केट में किस तरह से परफॉर्म करेंगे। इनके दोस्तों कहने के मुताबिक अगर ये फोन्स india में अच्छे तरीके से बिके, इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया में अच्छे तरीके से बिकेंगे, और अगर india में फ्लॉप हो गए मतलब ये है कि पूरी दुनिया भर में फ्लॉप होने वाले हैं। मतलब बेसिकली जो india है वो एक ऐसा मार्केट होगा जो डिसाइड करेगा इन फोन्स का फ्यूचर क्या है। अब india में ये फोन्स कब आते हैं, कैसे आते हैं, देखते हैं और क्या प्राइस पे आते हैं और साथ में कितने लोग इनको परचेज करते हैं। दूसरा अगला अपडेट है वो आता है गूगल की तरफ से, और बेसिकली यहाँ पे एक ऐसा नया ओएस है, हालांकि इसके बारे में हम पिछले काफी टाइम से सुन रहे थे लेकिन कोई फोटोज हमारे पास में नहीं थी। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो ओएस है Fuchsia OS, ये बेसिकली लीक होकर आ गया है कुछ फोटोज की फॉर्म में। यहाँ पे दोस्तों कर्नल है वो भी लिनक्स का नहीं है, ये इसका नाम जो है वो है मेजेंटा कर्नल जो गूगल ने अपने आप डेवलप किया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो एप्स हैं वो बनाई जाएंगी फ्लटर एसडीके के जरिए, और ये एक नए टाइप का ओएस होने वाला है। इसका जो कंप्लीट इंटरफेस मिलता है उसका नाम है आर्माडिलो, और ये सब लीक्स ही हैं। आने वाले दिनों में शायद ये एंड्रॉइड को रिप्लेस कर सकता है या फिर इवन कुछ फ्लैगशिप ग्रेड फोन्स के लिए गूगल इसको लॉन्च कर सकता है। यहाँ पे आपको देखते हैं इंटरफेस के अंदर आपको ऐसे कार्ड्स फॉर्म में जो है वो कंप्लीट इंटरफेस मिल रहा है। ये एक तरीके से बहुत ज्यादा अभी अर्ली इसकी बिल्ड्स है, आगे चल के कब गूगल ठीक से लॉन्च करते हैं, फिर क्या पता ऐसा भी हो सकता है कि इस साल के एंड में जो तीन पिक्सल फोन्स की हमको रिपोर्ट मिल रही है वहां पे शायद दो जो पिक्सल फोन्स होंगे वो होंगे नॉर्मल एंड्रॉइड वाले, और यहाँ पे जो एक फोन है वो हो सकता है Fuchsia OS वाला हो। तो ये एक नया ओएस है जो काफी पावरफुल होगा एंड काफी एफिशिएंट होंगे। यहाँ पे जो एप्स हैं वो काफी रिस्पॉन्सिव होंगे ऐसा पता चलता है, और देखते हैं कि आगे चल के कब आता है, किस फोन के थ्रू या किस डिवाइस में बेसिकली इसको यूज किया जाता है। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है Snapdragon 835 के बारे में। बहुत सारे फोन्स दुनिया भर में अनाउंस हो चुके हैं, अनवील भी हो चुके हैं Snapdragon 835 के साथ में, जिसमें से गैलेक्सी S8 भी एक है, लेकिन india में तो आता है एक्सिनोस वाला। तो यहाँ पे दोस्तों जो क्वालकॉम के india हेड हैं वो ये कहते हैं कि Snapdragon 835 पावर्ड जो फोन्स हैं वो india में बहुत जल्दी आने वाले हैं।
अब मी सिक्स आएगा या Oneplus 5 आएगा, देखते हैं दोनों में से क्या होता है। और यहाँ पे दोस्तों जहां तक बात है Oneplus 5 की, ये भी वन प्लस ने एक और टीजर सामने निकाला है जहां पे कहते हैं हेलो 5, मतलब बहुत जल्दी बस ये आने ही वाला है शायद आने वाले कुछ दिनों में। कुछ यहाँ पे दोस्तों स्केचेस भी सामने आए थे जहां पे फोन का डिजाइन जब डेवलपमेंट फेज में होगा तो फोन कैसा दिखने वाला है उसके बारे में बताते हैं। जहां पे दोस्तों मालूम चलता है कि पीछे की तरफ भी दो रियर कैमराज, आगे की तरफ में दो फ्रंट कैमराज। हालांकि ये Gionee S10 से लाख गुना बेहतर होगा, तो ये देखते हैं कि Oneplus 5 कब अनवील करता है वन प्लस। दूसरा अगला अपडेट हमें निकल के आता है वो है Facebook की तरफ से, और Facebook ने बेसिकली दोस्तों हजारों ऐसे फेक अकाउंट्स को डिलीट किया है जो फेक न्यूज को स्प्रेड कर रहे थे। और ये है दोस्तों यूके इलेक्शन से पहले, मतलब यूके के ऐसे बहुत सारे अकाउंट्स Facebook ने डिलीट कर दिए हैं जिनका कोई सेंस था नहीं, जो बस आते थे इस काम के लिए कि वो तरह तरह की पोस्ट को शेयर करेंगे। तो भाई Facebook प्लीज india पे ध्यान लगाओ, आपका डेटाबेस खा रहे हैं ऐसे हजारों लाखों अकाउंट्स हैं जो नकली नामों से बने हैं, फेक आईडीज हैं तरह तरह की, प्लीज उनको साफ करो, थोड़ा सा अच्छा हमको देखने को मिलेगा आपका सिनेरियो, वरना तो पता नहीं क्या क्या शेयर होता है, क्या क्या लाइक और क्या क्या तरह तरह का Facebook पर मालूम। मतलब मेरा आजकल ना मन नहीं करता पर्सनली Facebook जाने का। एक टाइम था जब इनिशियली कभी कभी थोड़ा बहुत यूज करता भी था, लेकिन आजकल मैं Facebook यूज बिल्कुल भी नहीं करता हूँ, मतलब देखता भी नहीं हूँ Facebook की तरफ। आप जो हैं वो ज्यादा क्या यूज करते हैं सोशल मीडिया में से, मतलब Facebook, Twitter, Instagram वगैरह, स्नैपचैट का तो वैसे भी सीन ही अलग है, आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है व्हाट्सएप की तरफ से, और अभी जो है व्हाट्सएप ने ये बताया है कि वीडियो कॉलिंग का जो फीचर है वो इंडियंस के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, और हर दिन दोस्तों यहाँ पे करीब करीब 50 मिलियन मिनट्स जो हैं वो वीडियो कॉल की की जाती हैं इंडियंस के द्वारा। तो भाई पॉपुलर तो होना ही है। अभी देखो JIO जो है वो तो फ्री चल रहा है बेसिकली, मतलब वो फ्री समझो ना, और व्हाट्सएप का जो वीडियो कॉलिंग है वो भी फ्री है, तो दोनों तरफ से अगर फ्री मिल जाएगा तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है। हालांकि मैं इतना यूज नहीं करता हूँ Whatsapp Video calling को और वॉइस कॉलिंग को, हालांकि इतना क्या मैं बिल्कुल जीरो यूज करता हूँ, because UAE में क्या है कि ये दोनों चीज़ें बिल्कुल बैंड है, ब्लॉक्ड है, चलता ही नहीं है। और जब भी india में होता हूँ तो इतना टाइम कहाँ है कि व्हाट्सएप का वीडियो कॉल करें या वॉइस कॉल करें, नॉर्मल जो कॉल है वो निकल जाता है। आप मुझे बताओ कि आप इन सर्विसेज को दिन भर में या फिर अपने नॉर्मल रूटीन में कितना ज्यादा यूज करते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट है वो एक बहुत ही कमाल की चीज के बारे में आता है, और ये है बेसिकली एक ऐसा स्प्रे पेंट जिसके बाद में इसको लगाने के बाद में आप किसी भी सरफेस को एक टच स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब ये दोस्तों बेसिकली एक ऐसा कंडक्टिव पेंट है जिसको एक बार आप स्प्रे कर दीजिए किसी भी सरफेस पे, और उसके बाद में आपको बस कुछ ड्राइवर्स लगाने हैं, और ये मतलब उस सरफेस को चाहे वो किसी भी शेप की हो, किसी भी फॉर्म की हो, एक टच स्क्रीन में कन्वर्ट कर देगी। तो यहां पे जो पॉसिबिलिटीज हैं वो एंडलेस हैं। मतलब आप देखो फोटोज में गिटार के ऊपर जो स्प्रे पेंट है वो किया गया है। फॉर एग्जाम्पल गाड़ियों में आप कंप्लीट स्टीयरिंग व्हील को जो है वो एक टच स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कंप्लीट आपका डैशबोर्ड है वो एक टच स्क्रीन में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो बेसिकली किसी भी सरफेस को, आपके घर की दीवारें हो, चाहे टेबल हो, चाहे कुछ भी हो, आप मतलब एक इनपुट की तरह काम में ले सकते हैं उसको एक टच स्क्रीन में कन्वर्ट करने के बाद में। तो ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। आगे चल के देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे किस किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाता है इसको। दोस्तों जो अगला यहाँ पे अपडेट है वो एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ है और रिपोर्ट दोस्तों ये कहती है कि जो ए आई पावर्ड रोबोट्स होंगे वो बेसिकली 2022 तक यानी कि आने वाले पाँच सालों में मेडिकल फील्ड, लॉ फील्ड और IT के डिपार्टमेंट में दोस्तों रिप्लेस करने वाले हैं हम ह्यूमंस को। तो अगर आपने अभी ताज़ा ताज़ा एडमिशन लेने का सोचा है मेडिकल में या फिर इंजीनियरिंग वगैरह में, तो चलो मजाक कर रहा हूँ, ऐसा इतनी जल्दी होगा चलो अलग बात है, लेकिन ऐसे एकदम बड़े स्केल पे नहीं होगा कि सबकी नौकरी चली जाएगी। लेकिन फिर भी दोस्तों डेफिनेटली जो रोबोट्स हैं वो हमारे डेली लाइफ का हिस्सा बनने वाले हैं बहुत बहुत जल्दी, और लगभग सभी जगहों पे हमको रोबोट्स देखने को मिलेंगे क्योंकि वो जो हैं वो हम ह्यूमन से काफ़ी अच्छे से बेहतर तरीके से काम कर पाएंगे। जो ए आई बेस्ड सिस्टम्स हैं वो इतने अच्छे से एक बार ग्रो एक बार करना शुरू हो जाएगा ना, तो वो बाद में सेल्फ लर्निंग के थ्रू और अच्छे से अपनी इंटेलिजेंस को बढ़ाता रहेगा। तो आपका इसके बारे में क्या सोचना है कि फ्यूचर में जब चारों तरफ रोबोट्स, सारे काम रोबोट्स करेंगे तो मतलब हम बेसिकली करेंगे क्या यार, हम जो है वो क्या काम करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है अमेजॉन की तरफ से आने वाले एक अलग डिवाइस के बारे में जो है अमेजॉन एको शो। ये दोस्तों बेसिकली एक ऐसा डिवाइस है जहां पे आपको सामने एक डिस्प्ले भी मिलता है, एलेक्सा पावर्ड है, तो यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कुछ भी तरह के सवाल जवाब, और बेसिकली क्योंकि यहाँ पे एक डिस्प्ले है तो आपको बहुत सारे और फंक्शंस मिलते हैं। आप दूसरे अपने जो कैमराज हैं उनको यहाँ पे देख सकते हैं, आप कोई वीडियोज को देख सकते हैं, आप वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं, उसके अलावा आप कोई गाना सुने तो उसकी लिरिक्स आपको सामने दिख जाएंगी। तो ये जो डिवाइस है इसकी प्राइस है दो सौ तीस डॉलर, तो ये लगता है सेंसिबल कंपेयर टू वो जो पुराना वाला डिवाइस था जहां पे खाली कैमराज थे, आप कपड़े पहन के खड़े हो जाओगे और वो बताएगा कि आप कैसे लगते हो। तो ये आता है अमेजॉन की तरफ से अमेजॉन एको शो। दोस्तों बस यही थे कुछ अपडेट्स आज के इस Tech Talks के वीडियो के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी लाइक Share नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और Share भी कर दीजिए, और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।